करती द्वनी और साइंस मीट हिस्ट्री में आपका स्वागत है मेरा नाम है जीवी पवन कुमार आज इस एपिसोड में आलिवर हीव साइट के बारे में हम डिसकस करेंगे अलिवर हीव साइट काउंत है उनको मैक्सवेलियन क्यों बूलाते है उनका साइंटिफिक कॉंट्रिविशन क्या है यह सब हम डिसकस करेंगे इस एपिसोड में आलिवर हीव साइट बहुत ही इंट्रेस्टिंग आदमी थे और ग्रेट साइंटिस्ट भी थे मैं BSMS students के लिए optics पढ़ाता हूं जब मैं optics पढ़ाता हूं तो उसमें wave theory of light आता है जब हम wave theory of light को discuss करना चाहते हैं तो Maxwell's equation यूज करना पड़ता है आप screen पे देख रहे हैं चार equations integral form में हैं और differential form में हैं यह चार equation बहुत ही important है और generally हम उनको Maxwell's equation कहते हैं यह चारो equation electricity और magnetism को एक ही platform पे लेके आता है और बहुत ही useful है अल्दो यह equations Maxwell's equations हम बुलाते हैं actually Oliver Heafside ने इस form में इस equation पहले बार लिखा है Oliver Heafside बहुत ही interesting person थे वो 1850 में जन्म हुआ उनका और काफी poverty था उनके गर में और उनका health भी अच्छा नहीं था जब वो 1850 में बहुन हुए थे और उनका life भी बहुत अन्यूजल था उनका कुछ formal education science and engineering में नहीं था फिर भी उनका scientific contribution बहुत ही important है history of physics में वो वीट्स्टोन के नव्यू भी थे हैं आप शहद जानते हैं वीट्स्टोन नेट्वर्क जो हम पढ़ते हैं जनरली undergraduate courses में शायद यून स्कूल में पढ़ते हैं पता नहीं और वो जो वीट्स्टोन है वीट्स्टोन ने हीवसाइट को टेलिग्राफी कंपनी में एक काम दिलवाया था 1870 में टेलिग्राफ कंपनी बूमिंग इंडस्ट्री था तो बहुत सारे employment थे उसमें और हीवसाइट बहुत ही जान लगा के काम किया वहां और काफी सीका उन्होंने उस पर्टिक्लर काम में अराउंड 1872 जब वो 22 यूर्स थे ओलिवर हीवसाइट रिसर्च पेपर पब्रिश किया और वो भी जर्नल philosophical magazine में यह बहुत ही important जर्नल था उस ताइम पर और जो पेपर हीवसाइट ने लिखा Lord Kelvin जो Kelvin scale temperature का हम बोलते हैं वो और James Maxwell दोनों यह पेपर पड़ा और बहुत ही actually impressed हुए हीवसाइट के research के बारे में लेकिन अचानक around age of 24 हीवसाइट वो काम छोड़ दिया जो company में काम कर रहे थे वो काम चोड़ दिया और वापस उनके parents के गर पे चले गए है क्यों चले गए है वो काफी reasons है एक reason है कि उनका health अच्छा नहीं था और एक और reason है कि शायद उनका interpersonal relationships के बारे में भी कुछ problem था क्योंकि काफी team में काम करना इतना आसान नहीं था हो पे लेके आए और बहुत ही important discovery है वो specific integration of electricity or magnetism हीवसाइड जो गर पे थे वो क्या क्या उन्होंने इस particular Maxwell's book को electricity and magnetism book को very deeply पढ़ने के लिए शुरू किया लेकिन जब वो पढ़ रहे थे वो काफी complicated लग रहाता उनको वो कुछ समझ में नहीं आ रहा था क्योंकि वो specifically जैसे equations Maxwell's ने लिखा था वो तोड़ा complicated था तो उन्होंने क्या कि यह specific book लेके उन्होंने decide किया कि वो Maxwell's book है ना उसको rewrite करेंगे क्योंकि Maxwell's जब यह book लिखा था उन्होंने specific formalism use किया था वो formalism का नाम है quarterneons एक quarterneons specific kind of number system है और Maxwell's ने जो equations उससे derive किया था वो काफी complicated था नो यह particular complication अगर सुधर ना है तो other kind of mathematics उनको लेकर आना चाहिए था तो Heafside ने क्या किया कि यह जो formalism है वो formalism लेकर vector calculus में उस equations को बदला और एक और interesting चीज है कि जब हीवसाइड यह जो काम कर रहे थे गिप्स वह बहुत ही important scientist है statistical mechanics जब पढ़ते हैं गिप्स के बारे में हम काफी concepts पढ़ते हैं वो उसी टाइम पे गिप्स भी एसे formalism vector calculus के formalism उन्होंनों भी सोच आ था वो भी लिक रहे थे लिकिन क्या किया कि उन्होंने publish नहीं किया इंपोर्टेंट लेसन आप काम करेंगे और काम अच्छा हो तो आप publish करना इंपोर्टेंट है वरना आपको कभी-कभी credit नहीं मिलता है लेकिन गिप्स तो बहुत काफी बड़े scientist है तो उनको credit तो मिला तो हीवसाइड और गिप्स दोनों यह specific formalism पुश किया scientific community के आदर और यह जो vectorial formalism जो हम देखते हैं यह जो equations में दिखा रहा हूं इंटेग्रल equations और differential equations यह चार equation compact equations Goss law, Goss law of magnetism, Faraday's law और Ampere's circuit law यह compact equations vectorial calculus framework में लिखा है तो इसलिए बहुत easy होता है इसको use करने में और इसी से आप light एक electromagnetic wave उसका derivation भी आप निकाल सकते हैं तो काफी powerful equations हैं सारे के सारे electrical engineering, electronics वगेरा भी इसी equations से accurately derive होता है special theory of relativity भी इस equations से जुड़ा है तो यह this is one of the most powerful यह काफी important equation है तो अगर आप optics इन्हें very deep way पढ़ना चाता है तो यह equation बहुत ही important है और बहुत सारे different disciplines of science में भी equations यूज़ करते हैं biophysics में भी यूज़ करते हैं तो इसका power बहुत ही ज्यादा है इंजिनियरिंग में भी बहुत यूज़ करते हैं तो क्या है कि हीवसाइड बहुत ही interesting आदमी थे और बहुत सारे contributions थे हीवसाइड के one of the important contribution था inductive loading आप शायद the transformers वगेरा आप पढ़ेंगे तो थोड़ा technical language में electrical engineering में inductive loading is very important in fact load shedding तो शायद आपको पता रहेगा जब power shed होता है लोड में तो वह specific loading और unloading inductive kind of circuits से बनता है तो हीवसाइड ने पहले बार यह specific formalism उन्होंने introduce किया और बहुत सारे different formalisms electromagnetism में वह introduce किया और क्या है कि जो ऐसे काम कर रहे थे उस time पे काफी लोग उनको नईम होना उन्होंने समझा कि inductive loading इतना important नहीं है इतना useful नहीं है तो काफी controversy था और काफी fights भी थे हैं बहुत ही interesting time था 1800 में eventually क्या हुआ कि यह concept of inductive loading general principle बन गया और Oliver और उनके बाई दोनों मिला कि specific concept demonstration भी किया और फाइनली यह जो concept है अब ही daily phenomena बन गया है तो initially both both resistance था लेकिन बाद में यह सा भी specific concepts day-to-day use में बन गया है तो heapside बहुत ही prolific research थे उन्होंने तीन volumes electromagnetic theory के बारे में लिखा है और various interesting research papers भी लिखा है वो क्या है कि 20 साल तक column लिखते थे और a specific magazine में उस magazine का नाम है electrician the electrician बीस साल think about it हम एक महिना या दस दिन के लिए daily लिखना बहुत मुश्किल है लेकिन एक column बीस साल के kind of span में लिख रहे है तो काफी focus था उन में और काफी और उनका practical knowledge of electricity and magnetism भी बहुत अच्छा था around 1914 उनका थोड़ा actually depression में चले गए वो थोड़ा ill health हो गया in fact unfortunately paranoia भी आ गया और mental health issues भी actually उनका काम में disturbed होने के लिए शुरू हुआ और काम नहीं कर सके और last 10 years or so में ज्यादा काम नहीं कर सके लेकिन उनका contribution even then was very very high unfortunately 1925 में heweside passed away तो उनका देहांत हो गया अगर आप heweside के बारे में और थोड़ा जानना चाते है और उनका science के बारे में थोड़ा और जानना चाते है तो मैं यहां reference दिखा रहा हूं और फेंटास्टिक reference मेरे opinion में है history of science के viewpoint पे लिखा है यह जो equation है the Maxwellian आपको शाहिद पता चला पता है कि मैं इस एपिसोड शुरू किया कि Oliver Heweside Maxwellian है क्यों ऐसे बुलाते हैं मैं एक मिनिट में बोलूंगा और एक और source है कि Oliver Heweside a first rate oddity a physics today में publish हुआ है इस particular article का details बहुत अच्छा है Bruce Hunt ने भी लिखा है यह इस particular book का kind of small summary है यह article और बहुत ही interesting है आप पढ़ना चाहते हैं तो यह link देखिए जरूर interesting लगेगा और Paul Naheem भी एक book लिखा है Oliver Heweside the life work and times of an electrical genius of the Victorian age वो भी interesting book है तो Maxwellian क्यों बुलाते हैं Oliver Heweside को और और काफी लोग थे जिसको जिनको Maxwellian बुलाते थे for example Fitzgerald, Oliver Lodge और Henry हैं हर्ट्स जो frequency के units है हर्ट्स वो भी Maxwellian बुनाते थे क्यों ऐसे बुलाते हैं वो very interesting कहानी है और इस particular book जो है उस particular book का introduction में specifically forward में एक और historian of science Peter Williams very interesting explanation देते हैं वो बोलते है कि जब Newton's Principia published हुआ और Maxwell's treatise भी published हुआ और scientific community पूरा convinced नहीं थे कि यह specific theory जो आया है वो टीक है या क्यूंकि the main problem है कि उसमें mathematics दो था वो इतना आसान नहीं था it was quite complicated जब Maxwell उन्होंने लिखा उनका motivation था कि Faraday का vision जो experimental vision था वो mathematical physics framework में physics kind of literature में strongly kind of anchor करने के लिए वो try कर रहे थे तो Maxwell's purpose वो था तो unfortunately जब Maxwell's यह specific book लिख रहे थे first edition published हुआ वो second edition जब publish करना चाहते थे unfortunately around 1879 उनका देहांत हो गया he died so Maxwell died very young काफी actually probably shared 40s में थे जब उनका देहांत हुआ which is very unfortunate we lost one of the greatest scientist Maxwell तो बहती बड़े scientist है और अब क्या हुआ कि Maxwell's का जो paper और Maxwell का जो important treatise था उस time पे है वो Maxwell ideas जो लोग Britain में थे वो ideas काफी लोग जानते थे उस ideas को pick-up किया and उस particular ideas को rework किया mathematical framework में डाला for example vector calculus framework में बहुत important kind of equations उन्होंने निकाला as मैंने बोला था वो चार equations जो Maxwell's equations अब बुलाते हैं वो actually Hewside के formalism से आता है vector calculus के जरिया जब वो equations publish हुआ physicist और बहुत scientist उसको बहुत ही positive view में लिहा तो इसलिए यह सारे जो scientist है प्रिच्गरार्ड, Oliver Hewside, Oliver Lodge और काफी लोग उनको Maxwellian बुलाते क्योंकि यह Maxwell's का idea Maxwell का idea लेके बहुत ही interesting framework mathematical framework लगाके वो ideas scientific community में बाठ दिया और यह ideas revolutionary है और very important है क्योंकि important ideas लेके आप easy framework में डालेंगे तो scientific community में बहुत ही actually आसान हो जाता है वो ideas further development करने के लिए this is a very important point scientific research में यह बहुत ही important point है जब नाया ideas आता है कभी-कभी वो ideas complicated लगता है लेकिन कुछ time के बाद काफी लोग इस idea को पढ़ने के बाद वो ideas को simplify करते हैं जब Maxwell's का equation लेके उसको reformulate किया और जो formalism हम अभी जानते हैं उसको इन ही लोगोंने actually reorient किया scientific community तो यह रही कहानी अलिवर हीवसाइट की तो आप देख सकते हैं कि उनका life history तोड़ा interesting है और लेकिन also sometimes little tragic क्योंकि उनका mental health issues भी थे और scientific community में सब तरह के लोग होते हैं वो important है हमको appreciate करना काफी लोग जो होते हैं जो introvert रहते हैं मतलब वो शायद बहुत लोगों से बात नहीं करते हैं लेकिन काम बच्चा करते हैं काफी लोग extrovert भी हो सकते हैं और कभी-कभी between category पे भी बहुत सारे लोग होते हैं तो इसलिए the important message is that अगर एक important concept develop हो रहा है उसका simplification करना और in-depth understanding के बारे में आप लिख सकते हैं या reorient कर सकते हैं new framework में वो बहुती बहुती useful रहेगा scientific community के लिए तो यह रहा ओलिवर हीव साइट के कहानी उमीद है कि आपको यह specific Hindi explanation blog के बारे में अच्छा लगा अब देख सकते हैं कि मेरा Hindi इतना अच्छा नहीं है ट्राइ कर रहा हूं काफी लोग जब मैं solo podcast कर रहा था काफी लोग feedback दे रहे थे कि क्यों ना कभी-कभी Hindi में भी आप यह specific solo podcast करें क्योंकि काफी दिलचस्ट भी है student community में especially यह जो history of science के बारे में हम discuss करते हैं तो इसलिए मैं मैं ट्राइ किया हूं आज मैंने बोला कही है और कि मेरा मात्रुबाशा करनड़ा है लेकिन हिंदी तोड़ा बहुत बात कर सकता हूं लेकिन फ्लो का problem है क्योंकि appropriate words मिलना तोड़ा मुश्किल है लेकिन मेरा उच्छारण शायर टिक टाक है लेकिन still work in progress है और और इंग्लिश के words भी में यूज करता हूं जब भी में हिंदी बात करता हूं एनिवे आप science meets history यह जो YouTube चैनल है आप subscribe कीजिए प्लीज आपको शायद और तोड़ा वीडियो में बना सकता हूं और feedback दीजिए इस वीडियो पे भी बोलिए कि आपको कैसे लगा वह important feedback है especially क्योंकि मैं यह हिंदी के version पहले बार कर रहा हूं तो अभी काफी चीज़े मुझे इंप्रोबी करना है और जनली में blocks लिखता हूं यह block site actually the central point है मैं जो भी करता हूं वह सब यह block site पर आता है YouTube चैनल Spotify वगरा वगरा वह peripheral है मतलब वह central नहीं है मेरा block site central है लिखता हूं history of science के बारे में और वीडियो जो डालता हूं especially जो भी वीडियो ऐसे में कर रहा हूं उसको भी डालता हूं और काफी podcast जो करता हूं उसके बारे में भी information इसमें है और सब files इसमें भी इसमें access कर सकते हैं तो आप interested है तो इसको भी subscribe कर सकते हैं क्योंकि जो भी blogs वगेरा मैं लिखता हूं वह directly आ जाता है तो मैं try करूंगा जो blogs में especially लिखता हूं particularly history of science के बारे में जो blogs लिखता हूं वह ब्लॉक्स हिंदी में ऐसे वीडिया बना के आपको आपको ट्राइक करूंगा रीच करने के लिए no thank you very much